Hello everyone, true IAS में आप सभी का स्वागत है। हमने बात करी थी प्रीवियस लेक्चर के अंदर कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या थे इमरजेंसी के। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना अगला topic, what are the various controversies regarding emergency. Emergency was one of the most controversial episodes जो कि भारत की पॉलिटिक्स में हमें देखने को मिले आज तक। वन रीजन is that बड़े सारे अलग-अलग व्यूज थे उस टाइम पर, राइटर्स के, जर्नलिस्ट के, लीडर्स के, अपोजिशन के, कांग्रेस की साइड से जो सपोर्टर्स थे इंदिरा गांधी के, सबके अलग-अलग व्यूज थे कि इमरजेंसी को डिक्लेयर करने की जरूरत ही क्या थी, नीड क्या थी। इस चीज़ के ऊपर भयंकर लेवल पे कंट्रोवर्सी मची। Another reason is that using the power जो कि संविधान के अंदर गिवन है, गवर्नमेंट ने प्रैक्टिकली डेमोक्रेटिक मशीनरी को, डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग को पूरी तरीके से सस्पेंड ही कर दिया और सारी पावर्स अपने हाथ में ले ली। क्या हुआ जब इमरजेंसी खत्म हुई तो एक कमीशन बनी, एक कमीशन का गठन करा गया। इस कमीशन ने इन्वेस्टिगेशन करी कि इमरजेंसी को लगाना कितना ठीक था, कितना गलत था। कमीशन का नाम था दोस्तों शाह कमीशन। शाह कमीशन ने फाइंड आउट करा कि देखो इमरजेंसी के टाइम पर सरकार के द्वारा, सरकार के द्वारा बड़े सारे एक्सेसेस कमिट करे गए, यानी कि अपनी पावर्स को जो कि संविधान के अंदर गिवन है इसको एक तो ओवर यूज करा गया और दूसरा मिसयूज करा गया। Organs of the government and institutions of the government including bureaucracy and judiciary, इनको पपेट बनाया गया। हम पूरी की पूरी तरीके से देखेंगे कि शाह कमीशन की इंक्वायरी में क्या-क्या आरोप लगे सरकार के ऊपर, ठीक है। Finally there are different assessments of what the lessons of emergency are for the practice of democracy, कि इमरजेंसी से हमें क्या लेसन्स देखने को मिलते हैं और फिर इन लेसन्स को ठीक कैसे करा क्या, मतलब राइटर आपको ये बोल रहा है कि आने वाले, अ, पेजेस के अंदर आप ये सब देखोगे। सबसे पहले शाह कमीशन जो है उसका गठन हुआ, ठीक है, लेकिन शाह कमीशन का गठन जो होगा वो अभी बाद में होगा। पहले सबसे पहले और टॉपिक के ऊपर हम बात करते हैं, was the emergency necessary. Constitution ने सिंपली एक वर्ड मेंशन कर रखा था, जैसा कि मैंने आपको बताया इमरजेंसी जब से मैंने टॉपिक, अ, डिक्लेरेशन ऑफ इमरजेंसी जब से मैंने पढ़ाया है इस चैप्टर के अंदर, जब हम इमरजेंसी को डिक्लेयर करने के ऊपर बात कर रहे थे कि इंदिरा गांधी जी ने, उनकी सरकार ने आर्टिकल 352 के अंतर्गत इस वर्ड को यूज करा था इंटरनल डिस्टर्बेंस, कि this was the reason for declaring emergency. 1975 से पहले इमरजेंसी इस ग्राउंड पे कभी प्रोक्लेम करी नहीं गई थी। This was the first time article 352 का यूज तो हुआ है, एक्सटर्नल थ्रेट वाले पे यूज हुआ है जब हमारे वॉर हुए हैं, Indo Pak war of 1948, Indo Pak war of 1965, Indo China war of 1962, Bangladesh war of 1971 use हुए हैं आर्टिकल 352। लेकिन उसके दो पहलू होते हैं, एक इंटरनल डिस्टर्बेंस और एक एक्सटर्नल थ्रेट। एक्सटर्नल थ्रेट के मुद्दे पर यूज हुए हैं आर्टिकल 352। वैसे यही होता है कि इमरजेंसी लगेगी जनरली वॉर के लिए, लेकिन दूसरा जो उसका क्लॉज था इंटरनल डिस्टर्बेंस वाला, इसको पहली बार यूज करा गया 1975 से पहले, 26 जून उन्नीस सौ पचहत्तर से पहले कभी इसको हमारे देश में यूज नहीं करा गया था। जो पब्लिक प्रोटेस्ट एजिटेशंस वगैरह थे वो कंट्री के अलग अलग पार्ट्स में इस टाइम पर हो रहे थे। क्या ये रीजन इनफ था ये इमरजेंसी को डिक्लेयर करने के लिए? इंटरनल डिस्टर्बेंस मतलब क्या कि दो लोग अगर बैठ गए, ट्रैफिक जैम अगर हो गया, कम्युनिटीज के बीच में लड़ाई होने लग गई, पत्थरबाजी होने लग गई, एक गली मोहल्ले में धर्म को लेकर लड़ाई होने लग गई, मंदिर मस्जिद को लेकर लड़ाई होने लग गई, क्या ये इकलौता रीजन बनेगा कि पूरे देश में इमरजेंसी लगा दी जाए, पूरे राज्य में इमरजेंसी लगा दी जाए, या चलो मान लो उस गली के अंदर भी जहां पर दंगे हो रहे हैं तो इमरजेंसी लगा दी जाए? और इमरजेंसी लगाने के बाद इतने सारे राइट्स को जो आपने सस्पेंड कर दिया, मौलिक अधिकार छीन लिए, कोर्ट नहीं जा सकता पर्सन, आर्टिकल 32 का यूज नहीं कर सकता, आर्टिकल 226 का यूज नहीं कर सकता, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज पूरी की पूरी तरीके से भंग हो गई, कोई रिट नहीं यूज करी जा सकती, habeas corpus mandamus certiorari prohibition quo warranto, ये सारी की सारी चीजें भंग हो गई। आप किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकते हो, प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज कर सकते हो, शक के बुनियाद पर किसी भी पर्सन को जेल में डाल सकते हो। ये सब क्या है? सिर्फ एक इंटरनल डिस्टर्बेंस के मुद्दे पर जो मैं इतनी जल्दी जल्दी बोल गया, मतलब this created a certain amount of एक क्विक प्रेशर उसने क्रिएट करा होगा आपके दिमाग पर सुनने वालों के लिए, आपके लिए बोल रहा हूं मैं ये फाउंडेशन कोर्स के स्टूडेंट्स। लेकिन यही चीजें, यही असमंजस लोगों के दिमाग में थी, विरोधी दलों के क्या कहते हैं निगाहों में थी कि ये क्या है भाई, एक इमर, एक ये इंटरनल डिस्टर्बेंस के ग्राउंड को इतनी सारी एक पूरी चेन बना डाली। गवर्नमेंट का ये आर्ग्यूमेंट था that in a democracy opposition party must allow the elected ruling party to govern according to its policies. Government, ये गवर्नमेंट की तरफ से आर्ग्यूमेंट आ रहा है कि लोकतंत्र में जो विरोधी दल, जो पार्टीज हैं, वो अपने अकॉर्डिंग अपनी पॉलिसीज कैसे चलानी है सरकार को वो ना सिखाएं। तो हमने जो लगाई है इमरजेंसी, भाई हम पावर में थे, हम कर सकते हैं। अकड़ देखो, मतलब अभी अकड़ खत्म करेगी इसकी शाह कमीशन, रुक जाओ। It felt that frequent recourse to agitations, कि बार बार सरकार का ये बोलना था कि हम तो सरकार आराम से चला रहे थे, जब अपोजिशन पार्टीज बार बार हमारी सरकार नहीं चाहे कोई भी सरकार हो, ऐसा इंदिरा गांधी जी की सरकार ने एक आर्ग्यूमेंट पेश करी थी कि कोई भी सरकार हो, बार बार अगर कोई प्रोटेस्ट करता रहे, एजिटेशन करता रहे, धरना प्रदर्शन करता रहे, विरोध प्रदर्शन करता रहे, सड़कों पे उतर कर लोग आते रहे, दिल्ली में आ रहे जंतर मंतर, पार्लियामेंट के बाहर रैलियां लग रही हैं, तो ये एक हेल्दी साइन नहीं है डेमोक्रेसी का, ऐसा सरकार का बोलना था। जो सपोर्टर्स थे इंदिरा गांधी जी के, ठीक है, उनका यह भी मानना था कि डेमोक्रेसी के अंदर आप you cannot continuously have extra parliamentary politics कि आप हमेशा सरकार को टारगेट करते रहो। आप सरकार को प्यार से काम ही नहीं करने दे रहे हो, सरकार बहुत कुछ डिसीजन निर्णय लेना चाह रही है, आपको लग रहा है क्विक डिसीजन, अगर इतने ही काबिल थे तो पार्टी में आ जा, जीत जाते इलेक्शंस, आ जाते सरकार के अंदर, बन जाते पांच साल के लिए प्रधानमंत्री और जो भी मंत्री बनना था। ऐसा इंदिरा गांधी जी के सपोर्टर्स ने बोला कि हम सरकार अच्छी तरीके से चलाना जानते हैं, लेकिन हम कोई भी स्टेप लें एजुटेशन, कोई भी स्टेप लें स्ट्राइक, कोई भी स्टेप लें धरना प्रदर्शन। अब इनको तो कुछ ना कुछ बोलना ही है ना, लेकिन हम जानते हैं भाई इमरजेंसी चलो ठीक है आपने लगाई भी, ये सिर्फ आर्ग्यूमेंट इनफ नहीं है। आपको मिलने को कोई पॉइंट नहीं मिल रहा तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी बोलते चलो। तो इंदिरा गांधी जी का और उनकी सरकार के मेंबर्स का ये बोलना था, उनके मंत्रिमंडल का ये बोलना था, इसकी वजह से इंस्टेबिलिटी आती थी और जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो उसे डिस्ट्रैक्ट होता था अपने रूटीन टास्क के कि हम डेवलपमेंट को इंश्योर करवाना चाह रहे हैं, हम देश को चलाना चाह रहे हैं, रोजगार क्रिएट करना चाह रहे हैं, बड़ी सारी स्कीम्स पॉलिसीज वगैरह लेकर आना चाह रहे हैं, योजनाओं को बनाने का सोच रहे हैं, लेकिन हमारा मेजर फोकस बहुत ज्यादा machinery, man and power use होता था जब तुम धरना प्रदर्शन करते थे। सारी एनर्जीज डाइवर्ट होती थी to the maintenance of law and order. Indira Gandhi ji ने शाह कमीशन को जो लेटर लिखा, उन्होंने बोला उसमें कि कुछ देश में ऐसी फोर्सेस थी, सबवर्सिव फोर्सेस का मतलब होता है जिसे हम कहते हैं ना कि उदम मचाना, शैतानी करना, ठीक है, वो प्रोग्रेसिव प्रोग्राम्स जो थे गवर्नमेंट के उसको ऑब्स्ट्रक्ट करने की, डिस्ट्रक्ट करने की, डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे थे और एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल मींस का यूज करके वो हमारी नॉर्मल फंक्शनिंग को रोक रहे थे। अभी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल मींस कैसे, इन्होंने एक बात यह भी रखी थी कि जेपी ने अनाउंस कर दिया था ना एक बारी, आर्मी से रिक्वेस्ट करी थी, पुलिस से रिक्वेस्ट करी थी, एडमिनिस्ट्रेशन और ब्यूरोक्रेसी से कि आप इनके ऑर्डर्स का पालन मत करो। तो उन्होंने बोला भड़काऊ भाषण तो जब अपोजिशन पार्टी दे रही है, अगर यही हमारा पालन नहीं करेंगे तो देश कैसे चलेगा। आप, इन्होंने बोला, इनको तो अच्छा पॉइंट मिल गया आर्ग्यू करने के लिए। इन्होंने बोला और इंदिरा गांधी जी के सपोर्टर्स ने बोला कि आप सोच के देखिए कि अगर पुलिस वाले सच में ये वाली बात मान जाए कि उनको सरकार के ऑर्डर्स का पालन नहीं करना है, तो इसका मतलब आप तो देश में दंगे करवाना चाह रहे हो, सारे चोरों को रिहा करवाना चाह रहे हो, आप तो टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हो यहां पर कि पुलिस तो कुछ करेगी नहीं, वो तो बैठी रहेगी। आप तो सिंघम मूवी की तरह सीन करवा रहे हो कि पूरी महाराष्ट्र जो पुलिस है वो सड़कों पर आ गई, किसी सीएम के ऑर्डर का पालन नहीं करना, किसी नेता के ऑर्डर का पालन नहीं करना। आप वो पिक्चर बना रहे हो यहां पर अजय देवगन वाली। Some other parties like CPI, Communist Party of India, इन्होंने सपोर्ट कंटिन्यूसली करा था कांग्रेस को इमरजेंसी के टाइम पर। इनका भी ये मानना था, it also believed that there was an international conspiracy against the unity of India. ये कांग्रेस के सपोर्ट में बोल रहे हैं कि ये बोल रहे हैं there was an international conspiracy, दूसरे देश नहीं चाहते कि हमारा लोकतंत्र अच्छे से सर्वाइव कर सके, इसलिए ऑपोजिशन पार्टी जो है उनके बहकावे में आकर इनको पता नहीं कौन सी फंडिंग मिल रही है, कहाँ से पैसा आ रहा है, कौन से एनजीओ, एनजीओ जो है यहाँ पर चल रहे हैं, धांधलेबाजी जो कर रहे हैं, ये आरएसएस और जमात इस्लामी जैसे संघ पता नहीं हिंदू मुसलमानों के बीच में पता नहीं क्या ही करवाना चाह रहे हैं। पूरी की पूरी एक ही इंटर, इंटरनल और इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी की मिली भगत है कि हमारी नॉर्मल पॉलिटिक्स को, सरकार को और लोकतंत्र को गिराने की साजिश है और जनता के बीच में बैर जो क्या कहते हैं टकराव है, उस टसल को पैदा करने की साजिश है। It believe that इस सर्कमस्टांसेस के अंदर हमने अगर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए भी तो क्या गलत है, they are justified भाई साहब। ये वाली आवाज थी कांग्रेस की, सीपीआई की, प्रधानमंत्री जी की, उनके मंत्रिमंडल की एंड सपोर्टर्स ऑफ इंदिरा गांधी की। सीपीआई का यह मानना था जो एजिटेशंस जयप्रकाश नारायण जी ने लीड करे in the by the middle classes, they were oppose to the radical policies of the Congress party. कि मतलब कुल मिलाकर बात ये है इस वाले पॉइंट की कि, अ, जेपी ने जो नारा दिया था कि सारे के सारे स्टूडेंट्स वगैरह ये सब आओ, ठीक है, और, अ, उन्होंने सरकार को हिलाकर भी रख दिया था बिहार में और गुजरात में, ठीक है। तो उनको ये लगा कि ये देखो ऑपोजिशन जो, अ, लीडर्स हैं वो सरकार की स्टेबिलिटी को अलग-अलग जगह पर चुनौती दे रहे थे। इमरजेंसी के बाद सीपीआई फेल्ट that उसकी जो असेसमेंट थी it was mistaken and that it was an error to have supported the emergency. CPI को अपनी गलती का एहसास हुआ और सीपीआई बोलती कि इमरजेंसी के टाइम पे हमने ये नहीं सोचा था कि प्रधानमंत्री जी और उनका मंत्रिमंडल इतना कुछ कर बैठेगा, पावर्स को इतना ज्यादा मिसयूज करा जाएगा और जनता के मौलिक अधिकारों को आग लगा दी जाएगी। ऑन द अदर हैंड जो क्रिटिक्स थे इमरजेंसी के, they argue that ever since the freedom movement Indian politics के अंदर, भारत के इतिहास के अंदर, राजनीतिक इतिहास के अंदर हमें पॉपुलर स्ट्रगल्स देखने को मिले हैं। जेपी, जयप्रकाश नारायण जी और दूसरे ऑपोजिशन लीडर्स का यह मानना था कि डेमोक्रेसी के अंदर लोगों को राइट है, तो अगर सब कुछ अच्छा चल रहा होता तो हमने जानबूझ के थोड़ी ना एजिटेशन करी है। पब्लिकली हम प्रोटेस्ट कर रहे थे सरकार के अगेंस्ट, लेकिन हमने तो फेयर मैनर में करा, नॉन वायलेंट तरीके से करा। Opposition leaders including Jayaprakash Narayan ji ने बोला कि बिहार और गुजरात में जो एजिटेशन हुई वो पीसफुल थी और नॉन वायलेंट थी। आप बता दो जरा किसी स्टूडेंट ने कोई तोड़फोड़ करी हो या कोई, आ, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को हानि पहुंचाई हो।
आपने जिन जिन लोगों को अरेस्ट करा इमरजेंसी के टाइम पे, कभी आज तक उनका इतिहास उठाकर देख लो, कानूनी प्रक्रिया फॉलो करके देख लो कि किसी भी थाने में उनके खिलाफ कभी एफआईआर वगैरह या फिर कोई भी एंटी नेशनल एक्टिविटी का उनके ऊपर कोई आरोप है कि वो नोटोरियस पर्सन्स हैं, समाज के एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं क्या? प्रिवेंटिव डिटेंशन का तो मैडम साहिबा आप तब यूज करो कि जब आपको शक है, शक तो ऐसे आपको किसी पे भी हो सकता है, उसका बैकग्राउंड तो चेक करो। आपने कोई केस भी रजिस्टर्ड नहीं करा जिन लोगों को अरेस्ट करा गया था। होम मिनिस्ट्री जिसको ये टास्क दिया जाता है, which is interested with the responsibility of monitoring the internal situation of the country, उन्होंने भी कोई कंसर्न एक्सप्रेस नहीं करा लॉ एंड ऑर्डर के बारे में। आप जा, आप ज्यादा जानती हैं उनसे। होम मिनिस्ट्री, पुलिस प्रशासन वगैरह, उन्होंने कभी आपको बताया कि ऐसे ऐसे करके जो सिचुएशन है वो बिगड़ रही है, देश में दंगों की हालात बन रही है? मतलब आप DIG, DGP, home minister, police commissioner, आप मतलब इनसे ज्यादा होशियार हैं, आप ज्यादा जानती हैं ग्राउंड रियलिटी के बारे में। मतलब सारे डीएसपी, डीजीपी, आईपीएस ऑफिसर सब पागल थे ये, सारे आईएएस वगैरह, इनको कोई बिल्कुल भी भनक नहीं थी। आप तो रॉ रॉ एजेंसी से ज्यादा इंटेलिजेंट निकली। अगर कुछ एजिटेशंस ने अपनी मर्यादा ओवरस्टेप कर भी दी थी, आपके पास तो पूरा का पूरा पुलिस प्रशासन, आर्मी वगैरह सब कुछ था, लेकिन ऐसी कोई भी घटना 1970 के दशक में देखने को मिली ही नहीं है उस एरा के अंदर, 1971 से लेकर 75 तक, 75 एंड 76 में, कि जहां पर आर्मी की जरूरत पड़ी हो, पुलिस की जरूरत पड़ी हो, पुलिस ने लाठीचार्ज करी हो, यह संभालना मुश्किल हो गया जनता को। और एक दो जगह पर अगर आपको ऐसा लगा था तो आपके पास रूटीनली पावर्स थी, पुलिस वगैरह को बुलाओ, आर्मी को बुलाओ, सीआरपीएफ के जवानों को बुलाओ, सीआईएसएफ को बुलाओ। ये सब कहां गए आपकी forces? There was no need to suspend the democratic functioning. और आपने जितनी ज्यादा ये जो ड्रेकोनियन मेजर, ड्रेकोनियन मेजर्स का मतलब होता है दिल दहला देने वाले मेजर्स जो यूज करें इमरजेंसी के टाइम पर, फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड करना, कोई पर्सन कोर्ट नहीं जा सकता। अरे जिसको गलत तरीके से अरेस्ट कर लिया गया है तो आप सिर्फ इमरजेंसी का नकाब पहनकर आप किसी को यह थोड़ी ना बोल सकती कि कोर्ट नहीं जा सकता। तो बात निकल कर ये आई कि मैडम साहिबा देखो, बेवकूफ किसी और को बनाना, थ्रेट जो था ना, जो आप कह रहे हो कि unity and integrity of the country पे थ्रेट था, वो थ्रेट उस पर नहीं था, थ्रेट आप पे था, आपकी कुर्सी पर था, आपके जो मंत्रिमंडल में जितने लोग हैं उन पे था।
क्रिटिक्स का ये कहना था कि इंदिरा गांधी जी ने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन, ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को मिसयूज करा, कंट्री को सेव करने के लिए नहीं, अपनी पर्सनल पावर को सेव करने के लिए। कुर्सी की अगर एक भी टांग अगर टूट गई तो कुर्सी गिर जाएगी, और ये कुर्सी है प्रधानमंत्री की कुर्सी। क्या होगा वैसे तो हम अभी आगे देखेंगे, इलेक्शंस होंगे तो कांग्रेस को कोई सपोर्ट नहीं करेगा, कांग्रेस को कोई वोट नहीं करेगा। अभी हम आगे बात करेंगे इसके बारे में। कांग्रेस को कोई वोट नहीं करेगा, मतलब कांग्रेस हार जाएगी, कोई कुल मिलाकर बात ही है, वोट तो करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे, कांग्रेस हार जाएगी और जनता पार्टी पावर के अंदर आ जाएगी। जनता पार्टी जब पावर में आएगी तो पहले तो वो ये देखेगी कि इन्होंने करा क्या है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट और इतना कुछ जो इन्होंने इमरजेंसी के टाइम पर जो रायता फैलाया, तो ये एक कमीशन का गठन करेंगे, शाह कमीशन, इंक्वायरी करने के लिए कि इमरजेंसी के टाइम पर एक्सेसेस करा गया कि नहीं करा गया, ओवरस्टेप करा गया अपनी पावर को कि नहीं। तो मई 1977 की बात है, जनता पार्टी गवर्नमेंट ने एक कमीशन बनाई, कमीशन ऑफ इंक्वायरी, जिसको हेड करा retired chief justice of the Supreme Court of India ने, justice JC Shah, to inquire into the several aspects of allegations जो कि आरोप लग रहे थे सरकार, सरकार पर इमरजेंसी के टाइम पर, और कांग्रेस ने साफ तरीके से उनको खारिज कर दिया था। लेकिन अब तो जनता पार्टी पावर के अंदर है और कमीशन जो है उसको चीफ जस्टिस ऑफ द जो सुप्रीम कोर्ट जो रह चुके हैं, रिटायर्ड है हालाँकि, जस्टिस जेसी शाह वो हेड कर रहे हैं। तो इस कमीशन से बोला गया फेयर रिपोर्ट दीजिए कि इमरजेंसी के टाइम पर जो भी एलिगेशंस हैं कि सरकार ने मिसयूज करा अपनी अथॉरिटी का, एक्सेसेस कमिट करे और माल प्रैक्टिसेस जो कमिट करी और जो जो एक्शंस उन्होंने लिए इमरजेंसी के टाइम पर जो कि प्रोक्लेम करी गई 25-26 जून 1975 को, वो कितनी सही थी कितनी गलत थी। कमीशन ने बड़े सारे एविडेंसेस को एग्जामिन करा और बड़े सारे विटनेसेस को भी बुलाया, इंक्लूडिंग इंदिरा गांधी को। ठीक है, these included Indira Gandhi who appeared before the commission but refused to answer any question. उन्होंने कुछ नहीं बोला वहां पर, बेशरम बन के बैठी रही। भारत की सरकार ने एक्सेप्ट करा इन फाइंडिंग्स को और जो ऑब्जर्वेशंस और जो रिकमेंडेशंस थे, दो इंटरिम रिपोर्ट्स, टेम्पररी रिपोर्ट्स और निकाली गई, और थर्ड और जो फाइनल रिपोर्ट थी शाह कमीशन में, उसमें ये चीज बोला गया कि इन्होंने मिसयूज करा है पावर का, और इन रिपोर्टों को लोकसभा और राज्यसभा दोनों हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट उसके अंदर डाला गया, रखा गया उसके सामने, सॉरी पेश करा गया।
जब हम देखेंगे अभी जब जनता पार्टी का गठन होता है, ठीक है, कि यस इंदिरा गांधी ने एक्सेस, इंदिरा गांधी जी ने एक्सेसेस कमिट करे थे, उनकी सरकार ने मिसयूज करा है जुडिशरी का, ब्यूरोक्रेसी का, उनको कमिटेड बनाया है, और इतना ज़्यादा ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं थी इमरजेंसी के टाइम पर, इमरजेंसी लगाने की भी ज़रूरत नहीं थी। सिर्फ अपनी ये चीज़ सिद्ध हो गई थी कि सिर्फ उन्होंने कंट्री के नाम पे ये जो वो बोल रही है यूनिटी एंड इंटेग्रिटी जो है देश की, वो खतरे में थी। India was not in danger, Indira was in danger. इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.